तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप लोग अपने फेसबुक आईडी को डिलीट या फिर डीएक्टिवेट कैसे कर सकते हैं। अभी तक 2023 के अंदर आप जी रहे थे और 2023 के अंदर आप लोगों को यहाँ पर अकाउंट के अंदर आने से ये ऑप्शन डिलीट करने का या फिर डीएक्टिवेट करने का मिल जाता था, लेकिन 2024 के अंदर जब आप आते हैं सेटिंग के अंदर तो आपको ये ऑप्शन पूरा चेंज हुआ मिलता है। तो आप लोग किस तरीके से अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट या फिर डिलीट कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो आप लोग यहाँ पर जानते हैं, पहले आपको एक्सेस, एक्सेस का ऑप्शन मिल जाता था जिससे आप लोग अपने अकाउंट को आसानी से डिलीट कर सकते थे, लेकिन अभी के समय में यहाँ पर ये ऑप्शन पूरी तरीके से रिमूव किया गया है। इसको कहाँ पर शिफ्ट किया गया है आइए जानते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको योर फेसबुक एक्सेस एक्टिविटी और यहाँ पर आपको और भी चीज़ें दिखाई देंगी। और यहाँ पर आपको जो डीएक्टिवेट वाला ऑप्शन है इसको पूरी तरीके से यहाँ पर रिमूव कर दिया गया है। लेकिन यानी कि आप फेसबुक से इसको डीएक्टिवेट पहले कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ पर आपको करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो आइए हम आपको बताते हैं किस तरीके से कर पाएंगे। अभी देखिए, अभी ये साइट थोड़ी सी वर्क नहीं कर रही है कई बार, और कई बार वर्क कर जाती है, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे, पहले आपको यहाँ पर ऑफ एक्टिविटी और यहाँ पर अकाउंट सेंटर के अंदर भी आपको ये ऑप्शन मिल जाता था, लेकिन अभी के समय में बिल्कुल भी वैलिड नहीं बचा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैनेज फ्यूचर, डिस्कनेक्ट और भी चीज़ें मिल जाती हैं। और यहाँ पर आपको पहले इसी ऑप्शन के नीचे ये आपको है ऑफ फेसबुक एक्टिविटी, इसी के नीचे आपको मिल जाता था यहाँ पर ये एक्सेस पॉइंट होगा, ठीक है, तो आपको वहाँ पर मिल जाता था। लेकिन अब यहाँ पर आपको करना क्या होगा आइए बताते हैं। सबसे पहले देखिए, आप लोगों को ये चीज़ें करने से पहले आपको करना क्या होगा, वीडियो को लाइक कर देना होगा, चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप लोगों को करना क्या है, क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है फेसबुक डिलीट अकाउंट परमानेंटली। आप चाहें डिलीट लिखें या डीएक्टिवेट लिखें, बात एक ही है, आप वहीं से आपको दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर permanently delete your Facebook account के ऊपर क्लिक करेंगे हम, और जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे कि हम इसी ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर रहे हैं और ये आपके इंटरनेट के हिसाब से वर्क करेगा। अभी यहाँ पर देखिए डीएक्टिवेट और डिलीटिंग योर अकाउंट, यहाँ पर आपको दोनों ऑप्शन मिलेंगे। अभी देखिए यहाँ पर आपको डिलीट और डीएक्टिवेट का मिल जाएगा और यहाँ पर आपको कंप्यूटर हेल्प लिखा हुआ है, तो बिल्कुल हम कंप्यूटर चाहते हैं। और यहाँ पर आपको देखिए टेम्परेरी डीएक्टिवेट अकाउंट, आप अगर टेम्परेरी करना चाहते हैं टेम्परेरी के ऊपर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर आप देख पाएंगे और भी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, setting and privacy and then click setting and account center and top a help center. यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दी गई है कि आप अपने Facebook account को डीएक्टिवेट आखिरकार किस प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है मेरे दोस्त। और उसके साथ में आप लोग यहाँ पर आएंगे तो आप और भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जैसे कि ये पॉइंट मिल जाता है और यहाँ पर देखिए ये पॉइंट अगर आपका वर्क नहीं करता तो ये पॉइंट से आपका हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सेस योर पेज, ठीक है, लेकिन आपको इनमें से किसी के ऊपर भी क्लिक नहीं करना है, डीएक्टिवेट मैनेजर पे क्लिक करना है, मैसेंजर दिखाई देता है। और यहाँ पर आपको देखिए और भी चीज़ें मिल जाती हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये ऑप्शन बहुत सारे लोगों के में वर्क करेगा और बहुत सारे लोगों के में हो सकता है वर्क ना करे, तो इसलिए आपको थोड़ा सा नीचे आना है, परमानेंटली डिलीट अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे फिर से यहाँ पर देखिए ऊपर में आप आएंगे तो यहाँ पर आपको फिर से यही ऑप्शन मिलेगा और यहीं पर घूम फिरा कर आपको वहीं पर ऑटोमेटिक बैक करता रहेगा। इसका रीज़न क्या है और ये बैक क्यों कर रहा है, अभी यहाँ पर देखिए बहुत ज़्यादा मात्रा में अकाउंट बन रहे हैं इसीलिए हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये आप बार बार इसी तरह से क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए नब्बे दिन बैकअप स्टोरेज है, वो आपका सारा चीज़ दिखाएगा यहाँ पर। और इसी के ऊपर आप क्लिक करेंगे फिर से आपका ऑटोमेटिक आएगा। दो चार बार इसी तरह से आप क्लिक करेंगे तो ये आपका जो है फेसबुक पेज है इसको डिलीट करने में आपकी मदद करेगा। और अभी यहाँ पर देखिए कई बार कंप्यूटर है, आप एंड्रॉयड हेल्प सेलेक्ट करिए, आप एंड्रॉयड एंड्रॉयड हेल्प सेलेक्ट करते हैं तो कंप्यूटर में चला जाता है। इसी चीज़ के लिए यहाँ पर ये नहीं हो पाता है। अभी यहाँ पर डीएक्टिवेट करते हैं, आप कंप्यूटर हेल्प चाहते हैं, यस बिल्कुल। और यहाँ पर हम मोबाइल हेल्प कर रहे हैं तो इसको हम डेस्कटॉप साइट से हटाएंगे, ठीक है। डेस्कटॉप साइट से हटाने के बाद यहाँ पर आपको दोबारा से टाइप करना है और यहाँ पर देखिए पहले से ही ऊपर टाइप है डीएक्टिवेट एंड डिलीटिंग अकाउंट, ठीक है। तो हम इसे ऑफ करेंगे और यहाँ पर डीएक्टिवेटिंग और डिलीटिंग अकाउंट इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए सेकंड वेबसाइट है, ओके। सेकंड वेबसाइट के ऊपर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर और भी ऑप्शन मिल जाएंगे आपको, deactivate and permanently deactivate, yes. और यहाँ पर हमारा मोबाइल ब्राउज़र है, इसे हम करेंगे एंड्रॉयड हेल्प। और ये चीज़ें सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको टेम्परेरी डीएक्टिवेट अकाउंट जैसे सेलेक्ट करेंगे और भी ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, इंडिविजुअल प्रोफाइल, और यहीं से आपका अकाउंट डिलीट हो पाएगा। क्योंकि बहुत सारे लोग पहले यहाँ पर रीडिवेट कर लेते थे, लेकिन अभी यहाँ पर ये वर्क किसी किसी के डिवाइस में हो रहा है, ठीक है। पहले तो वर्क हो जाता था लेकिन अभी यहाँ पर वर्क नहीं हो पा रहा है, तो यहाँ पर आप दो से तीन बार ट्राई करेंगे इस तरीके से, तभी आपका ये खुलने वाला है, ठीक है मेरे दोस्त। जैसे यहाँ पर आपको देखिए ये चीज़ सेलेक्ट करनी होगी एंड्रॉयड हेल्प, ओके। और यहाँ पर देखिए डिलीट योर फेसबुक प्रोफाइल या फिर डिलीट योर फेसबुक प्रोफाइल, आप इनमें से सेलेक्ट कर लीजिएगा किसको आप डिलीट करना चाहते हैं या फिर डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको डीएक्टिवेट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका ब्राउजर खुलेगा, देखिए थोड़ा सा नीचे आना है और इंडिविजुअल दिखेगा, और थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर मैसेंजर दिखेगा और यहाँ पर डिलीट दिखेगा, तो डिलीट कर दीजिए। और फिर से आएंगे बैक और यहाँ पर डीएक्टिवेट करेंगे और यहाँ पर फिर से आएंगे नीचे। यही आपको बार बार घुमा घुमा के देगा और यहीं पर आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि आप यहाँ पर एक बार ऑप्शन आपको ऐसा दे देगा जिससे आप लोगों को यहाँ पर ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पर मेरा वर्क नहीं कर रहा है और यहाँ पर फिर से एंड्रॉयड हेल्प लेंगे तीसरे वाले से, अगर तीसरे पहले में नहीं होता तो तीसरे वाले से हो जाएगा, ठीक है। और ये सारे आपको ब्राउज़र इस तरीके से सेलेक्ट करना है और यहीं से आपका डीएक्टिवेट हो पाएगा।